हेलो बच्चों, स्वागत है आपके और अपने यूट्यूब चैनल Kanhaiya classes पर। आज हम इस video mein आपको बताएंगे Doha chhand ki paribhasha और उसका udaharan तथा matraen निकालना भी आपको हम समझाएंगे। तो सबसे पहले हेडिंग डालेंगे Doha chhand, इसके बाद हेडिंग डालेंगे परिभाषा। इसमें लिखेंगे दोहे के पहले और तीसरे चरणों में तेरह तेरह matraen और दूसरे तथा चौथे चरणों में ग्यारह ग्यारह matraen होती हैं। सम चरणों के अंत के वर्ण गुरु और लघु होते हैं। अब हेडिंग डालेंगे udaharan. तो हम सबसे पहले आपको इसका udaharan पढ़कर बताएंगे, फिर हम आपको बताएंगे matraen लगाने के नियम कि matraen कैसे लगाते हैं। तो सबसे पहले हम udaharan पढ़ेंगे और इसके बाद हम आपको समझाएंगे। तो udaharan है, मेरी भव बाधा हरो राधा नागरि सोई, जा तन की झाई परे श्याम हरित दुति होई। ये है Doha chhand ka udaharan. अब हम आपको बताएंगे matraen लगाने के नियम। matraen लगाने का पहला नियम है छोटा आ, छोटी ई, छोटा ऊ और चंद्रबिंदु या इसे बोलते हैं अनुनासिक पर एक मात्रा लगेगी। दूसरा नियम है बड़ा आ, बड़ी ई, बड़ा ऊ, ए, आई, ओ, अंग और आह पर दो मात्रा लगेंगी। तीसरा नियम है जब संयुक्त व्यंजन आए तब संयुक्त व्यंजन से पहले वाले वर्ण पर दो matraen लगेंगी। यानी कि अगर छोटा आ की मात्रा है, छोटी ई की मात्रा है और छोटा ऊ की मात्रा है और चंद्रबिंदु लगा है तो वहाँ पर एक मात्रा लगाएंगे। अगर बड़ा आ, बड़ी ई, बड़ा ऊ, ए, आई, ओ, अंग, आह की matraen लगी हैं तो वहाँ पर दो matraen लगाएंगे। जब संयुक्त व्यंजन आए तब संयुक्त व्यंजन से पहले वाले वर्ण पर दो matraen लगेंगी। अब हम आपको matraen लगाना बताते हैं। फिलहाल मैंने पहले ही जो udaharan है इसमें matraen लगाई हैं, पर हम आपको दोबारा समझाते हैं। माँ, माँ पर एक ही मात्रा लगी है इसलिए यहाँ पर दो matraen लगाएंगे। रा, रा पर बड़ी ई की मात्रा लगी है इसलिए यहाँ पर दो matraen लगाएंगे। भा, इस पर एक मात्रा लगाएंगे। वा, इस पर भी एक मात्रा लगाएंगे। बा, इस पर बड़ा आ की मात्रा लगी है इसलिए यहाँ पर दो matraen लगाएंगे। धा, इस पर भी बड़ा आ की मात्रा लगी है इसलिए यहाँ पर दो matraen लगाएंगे। हा, इस पर एक मात्रा लगाएंगे। रौ, इस पर दो मात्रा लगाएंगे क्योंकि इस पर औ की मात्रा लगी हुई है। रा, इस पर बड़ा आ की मात्रा है, इसलिए यहाँ पर दो मात्रा लगाएंगे। धा, इस पर बड़ा आ की मात्रा है, इसलिए इस पर भी दो मात्रा लगाएंगे। ना, इस पर भी बड़ा की मात्रा है, इसलिए यहाँ पर दो मात्रा लगाएंगे। गा, इस पर एक मात्रा लगाएंगे। रा, इस पर छोटी ई की मात्रा लगी हुई है, इसलिए यहाँ पर एक मात्रा लगाएंगे। सा, इस पर ओ की मात्रा लगी हुई है, इसलिए यहाँ पर दो मात्रा लगाएंगे। यहाँ पर छोटी ई, इसलिए इस पर एक मात्रा लगाएंगे। जा, इस पर बड़ा की मात्रा लगी है, इसलिए यहाँ पर दो मात्रा लगाएंगे। ता, इस पर एक मात्रा लगाएंगे। ना, इस पर एक मात्रा लगाएंगे। का, इस पर बड़ी की मात्रा लगी हुई है, इसलिए यहाँ पर दो मात्रा लगाएंगे। झा, इस पर बड़ा की मात्रा लगी हुई है, इसलिए यहाँ पर दो मात्रा लगाएंगे। बड़ी ई, इस पर दो मात्रा लगाएंगे। पा, इस पर एक मात्रा लगाएंगे। रा, इस पर आई की मात्रा लगी हुई है, इसलिए यहाँ पर दो मात्रा लगाएंगे। यहाँ पर या है, या पर बड़ा की मात्रा लगी हुई है, इसलिए यहाँ पर दो मात्रा लगाएंगे। माँ, इस पर छोटा ओ की मात्रा लगी हुई है, इसलिए यहाँ पर एक मात्रा लगाएंगे। हा, इस पर एक मात्रा लगाएंगे। रा, इस पर छोटी ई की मात्रा लगी हुई है, इसलिए यहाँ पर एक मात्रा लगाएंगे। ता, इस पर भी एक मात्रा लगाएंगे। दा, इस पर छोटा ओ की मात्रा लगी हुई है, इसलिए यहाँ पर एक मात्रा लगाएंगे। ता, इस पर छोटी ई की मात्रा लगी हुई है, इसलिए यहाँ पर एक मात्रा लगाएंगे। हा, इस पर ओ की मात्रा लगी हुई है, इसलिए यहाँ पर दो मात्रा लगाएंगे। यहाँ पर छोटी ई है, इसलिए इस पर एक मात्रा लगाएंगे। तो बच्चों, हमने आपको उदाहरण में मात्रा लगाना बताया है। अब हम आपको गिनकर बताएंगे कि पहले और तीसरे चरण में तेरह तेरह मात्राएं और दूसरे तथा चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं। तो गिनते हैं पहले पहले चरण में दो दो चार पाँच छः छः दो आठ आठ दो दस एक ग्यारह दो तेरह, यानी कि जो पहला चरण है इसमें तेरह मात्राएं हैं। अब दूसरे चरण में गिनते हैं, यहाँ पर है दो दो चार चार दो छः छः एक सात सात एक आठ आठ दो दस एक ग्यारह, यानी कि जो दूसरा चरण है इसमें ग्यारह मात्राएं हैं और जो पहला चरण था इसमें तेरह मात्राएं थी। अब तीसरे चरण में गिनते हैं, दो तीन चार चार दो छः छः दो आठ आठ दो दस दस एक ग्यारह दो तेरह, यानी कि जो तीसरा चरण है इसमें भी तेरह मात्राएं हैं। अब चौथे चरण में गिनते हैं, दो एक तीन चार पाँच छः सात आठ आठ दो दस एक ग्यारह, यानी कि जो चौथा चरण है इसमें भी ग्यारह मात्राएं हैं।
तो मैंने अभी परिभाषा आपको लिखाई है कि दोहे के पहले और तीसरे चरणों में तेरह तेरह मात्राएं होती हैं। यानी कि जो दोहा है इसका जो पहला चरण है और जो तीसरा चरण है इसमें तेरह तेरह मात्राएं हैं, और जो दूसरा चरण है और चौथा चरण है इसमें ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं। फिर मैंने लास्ट में लिखाया है सम चरणों के अंत के वर्ण गुरु और लघु होते हैं। तो बच्चों, इस video mein humne aapko सबसे पहले दोहा छंद की परिभाषा लिखकर बताया, फिर उसका उदाहरण बताया, फिर हमने आपको मात्रा लगाने के नियम बताए, उदाहरण में matraen kaise लगाएंगे वो भी हमने आपको अभी समझाया है। तो बच्चों, मेरा video अगर आपको अच्छा लगे तो इसे like, share और subscribe ज़रूर करें। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।